इस वक्ती बड़ी खबर बता दें आज को कि आज 24 अगस्त को प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी फरीदाबाद पहुंच रहे हैं जहां सेक्टर 88 ग्रेटर फरीदाबाद में वो अम्रता हॉस्पिटल का उद्गाटन करेंगे अभी अम्रता हॉस्पिटल का उद्गाटन कुछ ही देर में प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा आपको बता दें कि ये एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है और ये एक प्राइवेट हॉस्पिटल है निजी हॉस्पिटल है जिसका उद्गाटन आज पीम मोदी के हाथों किया जाएगा आज जिस अम्रता हस्पताल का उद्गाटन पीम मोदी करेंगे उसकी नीव 2008 में ही पड़ चुकी थी 2008 में पहली बार परिदाबाद आई थी आध्यातमेक गुरू माता आनंद मई और तभी इस जो हस्पताल है उसकी नीव पड़ी थी काफी कड़े पुखता सुरक्षा इंतजामात किये गए हैं स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि कितनी पहतरीन तैयारियां की गई हैं हर तरफ चप्पे चप्पे पर सेक्टर 88 के 3 किलो मिटर के दायरे में कहीं पर भी किसी भी तरह की आवाजाही पर पूरी तरह रोक आज 24 अगस्त के लिए पूरे फरिदाबाद जिले में धारा 144 लागू की गई है कड़े सुरक्षा इंतजामातों के वीच आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी 24 अगस्त को यहां अमरता हॉस्पिटल के उद्गाटन के लिए पहुँच रहे हैं जो कि देश का सबसे बड हासी में यह हॉस्पिटल है जो 133 एकर भूमी परिसर में बनाया गया है 2008 में इसकी नीव रखी गई थी 2600 बैड का यह अस्पताल है जो सभी आधुनिक इलाज की सुविदाओं से लेस है इस अस्पताल की नीव 2008 में जैसे मैं आपको बताया कि पढ़ गई थी 9 मार्च 2008 को स एक अच्छी स्वास्ति सुविदाओं वाला अस्पताल होना चाहिए जिसके बाद 2008 में ही इस अस्पताल की नीव रखी गई और तब से इस अस्पताल को लेकर काम चल रहा था जो अब पूरा हो चुका है और आज प्रधान मंतरी नरेद्र मोदी द्वारा इस अस्पताल का उधगाटन कुछी देर में किया जाएगा कड़े सिरुक्षा इंतजामातों के बीच यहां पी एम मोदी पहुच रहे हैं और अस्पताल का एशिया के सबसे बहतरीन हॉस्पिटल का एक नीजी अस्पताल जो पूरे विश्व में सबसे बहतरीन अस्पताल बताय जा रहा है उसका शुबारम उसका उधगाटन आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा और क्या कुछ अपडेट इसको लेकर आएंगी उसको लेकर हम आपको रूवरू कराते रहेंगे यहां की तमाम ताजा तस्वीरा आपको दिखाते रहेंगे देखते रहें देश रोजाना